Beautiful people welcome to Lucknow Locals. आज हम बात करने वाले हैं किचन के कंटेनर्स के बारे में। कुछ ऐसे कंटेनर्स जो कि काफ़ी बेसिक होते हैं मगर हर घर की रिक्वायरमेंट होते हैं। तो यहाँ पे मैं बात करूंगा नयासा और मिल्टन में आने वाले कुछ ऐसे सेट्स जो कि जिसके बारे में अगर आपको डिटेल पता लग जाए, क्योंकि जनरली क्या होता है ये जितने भी होते हैं सब पैकेट में पैक्ड होते हैं, तो बहुत अच्छी तरीके से आप इसको देख नहीं पाते और साथ ही साथ इसको समझ नहीं पाते हैं। फिर बाद में आने के बाद आपको लगता है कि नहीं दो तीन डिब्बों की और रिक्वायरमेंट थी जो दोबारा जाके लेना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं आपको पूरी डिटेल दे दूंगा इन डिब्बों के बारे में और साथ ही साथ इसमें दो तरीके के डिब्बे आते हैं उसके में मैं डिफरेंस आपको बता दूंगा, तो आपके लिए काफी ज्यादा आसान हो जाएगा इन डिब्बों को परचेज करना या अपने घर के लिए लेना। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूँ, यहाँ पे मैं दो तरीके के सेट्स हैं। पहला है न्यासा का सेट जो कि ये तीन डिब्बों का आता है और दूसरा है यहाँ पे मिल्टन का सेट। ये दोनों ही सेट्स आपको डिटेल में मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं न्यासा के सेट से। तो न्यासा का जैसे ये फ्लोरा वाला आता है, काफी ज्यादा फेमस है ऑल ओवर इंडिया। और इसमें क्या होता है कि आपको यहाँ पे एक तो मिल जाता है जिसको आप लिफ्ट अप कर सकते हैं, जिसको मैं बाद में बताऊंगा। एक आता है जिसको आप इस तरीके से ऐसे घुमा के खोल सकते हैं। तो ये जो काफ़ी लोगों की प्रेफरेंस होती है कि इस तरीके से घुमा के खोलने वाला जो होता है वो अपने आप खुलता नहीं है और कभी भी आ, मतलब एक ये प्रॉब्लम आती है कुछ कुछ ऐसी क्वालिटी में जो कि अच्छी क्वालिटी के नहीं होते हैं उसमें प्रॉपरली बंद भी नहीं होते हैं। तो ऐसा इशू यहाँ पे नहीं आने वाला है। यहाँ पे फ्लोरा के आपको डिब्बे मिलने वाले हैं, बहुत ही अच्छे कंटेनर्स और कह सकते हैं किचन ऑर्गेनाइजर्स। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें डिटेल आपके लिए जानना बड़ा ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले है कि यहाँ पे देखो सिक्स मार्किंग्स आपको मिली हुई है। सारी फूड ग्रेड की मार्किंग होती है कि प्लास्टिक कौन सी प्लास्टिक यूज की गई है, माइक्रोवेव सेफ है कि नहीं है, ये वाला मार्क होता है फूड ग्रेड का, तो फूड ग्रेड है कि नहीं है, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर ये मार्किंग्स नहीं है तो प्लास्टिक के कंटेनर्स ना लीजिएगा। और साथ ही साथ मैं बता दूं यहाँ पे Storage container जो है वो आपको 4.7 लीटर का मिल जाता है, जो स्मॉलेस्ट साइज होता है। न्यासा कंपनी का है, मेड इन इंडिया है। और न्यासा की क्वालिटी जितने भी लोग यूज भी कर रहे हैं इसका आइटम, तो मुझे लगता है कि सबसे अच्छे और बेहतरीन डिजाइन में देते हैं। ये फिनिशिंग बहुत ही लाजवाब होती है। तो छोटा वाला कंटेनर आपका 4.7 लीटर का था इसका। और एक चीज़ और बहुत अच्छी इसमें दी जाती है, यहाँ पे दे देते हैं मेजरिंग कप, जिससे आप मतलब चीज़ें निकाल भी सकते हैं और ये मेजरिंग कप में आप मेजर करके निकाल सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ दी हुई है इसमें न्यासा में। अगर आप डिब्बा सेट लेते हैं तो ये चीज़ जैसे कि ओपन मार्केट में इजीली मिलती नहीं है, तो ये चीज़ भी आप ली जा सकती है। और साथ ही साथ अगर मैं बात कर लूँ ये बिग कंटेनर की, तो यहाँ पे जो बड़ा वाला कंटेनर आपको ये मिलता है, ये मिल जाता है। देखिए यहाँ पे इसकी एमआरपी भी दी हुई है, पहले, उससे पहले ये 11.2 लीटर का मिलता है, 10 नंबर का डिब्बा है। और साथ ही साथ यहाँ पे भी वही सिमिलर मार्किंग्स दी हुई है, एमआरपी यहाँ पे दी हुई है, बट बेफिक्र होने की जरूरत है कि यहाँ पे जो एमआरपी दी हुई है उससे काफ़ी बेहतर डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। अगर आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक से जाके खरीदेंगे तो इसमें बहुत अच्छा डिस्काउंट जो चल रहा है वो मैं नीचे दे दूंगा, तो आप घर बैठे भी इसको मंगवा सकते हैं। और इससे रिलेटेड डिब्बे भी मैं दे दूंगा जो कि ज़्यादा अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। और यहाँ पे ये देखिए, अगर इसको भी मैं ओपन करता हूँ तो एक प्रॉपर तरीके से लिड को भी दिखा देता हूँ कि अगर फिनिशिंग की बात करिए तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग में आती है। और साथ ही साथ ये है कि अगर प्लास्टिक की क्वालिटी तो मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है। तो प्लास्टिक क्वालिटी एक्चुअली ये हम लोग अपने घरों में यूज़ भी करते हैं तो इतना कोई डाउट नहीं है, सालों चलती हैं ये चीज़ें। और इसमें जो तीसरा साइज़ आता है जो कह सकते हैं कि एक सेकेंड इसको पीछे रख देता हूँ तो दिखाता हूँ। अब ये तीसरा वाला साइज़ भी बहुत ही अच्छा है और साथ ही साथ यहाँ पे 7.2 लीटर कैपेसिटी का दिया है। तो ये है कि पहला वाला जो डिब्बा था इसमें वो 4.7 लीटर का था, दूसरा डिब्बा जो है वो 7.2 लीटर का है और तीसरा डिब्बा है 11 पॉइंट समथिंग का। तो यहाँ पे ये तीनों ही साइज़ आपको काफ़ी बेहतर दिए हुए हैं। और एक बार मैं बता दूँ, ये 7.2 लीटर वाले में पाँच किलो के आसपास, छः किलो के आसपास कोई भी सामान आ सकता है। अगर आप खुले में राइस या दाल रखना चाहें तो वो भी इसी में रख सकते हैं, ओपन पैकेट्स रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा ये रहता है कि हम लोग अपने बिस्किट्स के पैकेट खोल देते हैं, फिर उसके बाद यह होता है कि पहली बार में तो पूरा पैकेट हम कंज्यूम नहीं कर सकते, तो वो सारे पैकेट जितने भी हैं वो इसमें हम रख सकते हैं और बिल्कुल भी सीलते नहीं है। तो सीलन की प्रॉब्लम जो आ जाती है कि हमारे जितना भी फूड मटेरियल होता है, बिस्किट्स होते हैं, बहुत जल्दी उसमें मॉइस्चर आने लगता है, जिसकी वजह से उसमें क्रिस्पीनेस नहीं रहती। तो इन डिब्बों में रखने से वो प्रॉब्लम नहीं आती है। अब दूसरा डिब्बा काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है, काफ़ी लोग प्रेफर करते हैं कि ट्रांसपेरेंट डिब्बे होने चाहिए। तो यहाँ पे मिल्टन ने बहुत ही अच्छी अपनी सीरीज निकाल रखी है, इसमें काफ़ी और भी डिब्बे आते हैं, हालांकि इस वीडियो में मैं और नीचे दे दूंगा आपको, बट ये वाला जो डिब्बा है इसमें टेन सेवन फाइव, मतलब यहाँ पे तीन साइजेस आपको मिलते हैं। पहले एमआरपी दिखा देता हूँ कि यहाँ पे ये देखिए, ये एमआरपी है इसकी, मगर इसमें बहुत ही अच्छे डिस्काउंट चल रहा है जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मगर उससे पहले ये डिब्बा देख लीजिए। तो पहले इसको एक बार इसकी पॉलीथीन हटा देते हैं, फिर आपको इसकी एक ओवरऑल क्वालिटी दिखवा देता हूँ। तो अगर आप क्वालिटी देखेंगे तो मैं कह सकता हूं कि अब मिल्टन का जहां नाम जुड़ गया है तो ये है कि क्वालिटी तो कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगी। मगर ये दोनों डिब्बे का पर्पस क्या था, देखिए पहला वाला जो डिब्बा था उसको ओपन और क्लोज हम लोग ऐसे घुमा के करते थे, बट यहाँ पे इस तरीके से दिया हुआ है और इसको उठाने के लिए हमें इस तरीके से उठाना पड़ेगा। और ये भी आपको दिया हुआ है, बेसिक कलर्स का दिया हुआ है। और साथ ही साथ अगर आप ट्रांसपेरेंट डिब्बा लेना चाहते हैं तो इससे अच्छा ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ पे मिल्टन का ये बड़ा वाला साइज है, ये देखिए आपके सामने, और हंड्रेड परसेंट ये भी लिख के देते हैं कि एयर टाइट कंटेनर्स है, बीपीए फ्री है। बीपीए फ्री का मतलब होता है एक हार्मफुल केमिकल होता है बीपीए, जो कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग में यूज नहीं किया गया है। और यहाँ पे इन्होंने शो के मतलब शोकेस भी कर रखा है कि कौन कौन सी चीज़ें रख सकते हैं, मतलब ओपन ऐसे आइटम रख सकते हैं जो हम लोग अपने घरों में प्रिपेयर करते हैं, जैसे दाल मोट रख सकते हैं, लड्डू प्रिपेयर कर रहे हैं वो रख सकते हैं, नहीं और भी चीज़ें हम इसमें कंटेन करके रख सकते हैं। फूड ग्रेड क्वालिटी का है। अब जैसे कि मैंने मार्किंग बताई थी, देखिए यहाँ पे मिल्टन ने भी वही मार्किंग दे रखी है जो वहाँ न्यासा ने दे रखी थी, बस यहाँ पे कैपेसिटी थोड़ा सा अंतर है। इन्होंने यहाँ पे दस लीटर की जगह दस हज़ार एम एल लिख रखा है, मगर बात वही होती है, सिर्फ ये है कि ये टेन लीटर कैपेसिटी का है, तो लगभग नौ से साढ़े नौ किलो के आसपास का सारा सामान इसमें आ सकता है। और अगर इसको हम हटा देते हैं और इसके बाद देख लेते हैं इसके दूसरे दोनों साइजेस कौन कौन से हैं। अब यहाँ पे भी तीन का ही सेट आता है, तो बहुत कॉमन है ये सेट। और हालांकि ये दिखाना इसलिए था क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी थी जो जनरली लोगों को नहीं पता होती है। देखिए यहाँ पे भी मार्किंग आपको मिल जाती है और साथ ही साथ मेड इन इंडिया के साथ सेवन लीटर, सात लीटर का इसका ये मीडियम वाला डिब्बा है। और इसको ओपन और क्लोज करने का तरीका ये होता है कि इसको एक तरफ से करके और फिर इसको बंद कर दिया जाए तो बहुत अच्छी तरीके से बंद हो जाता है। पूरा बराबर से बंद करेंगे तो अंदर एयर इसमें बच जाती है। तो यहाँ पे रिमूव करिए तो यहाँ से करिएगा इस तरीके से, और जब क्लोज करिएगा तो एक तरफ से करके फिर उसको पुश कर दीजिएगा, अपने आप प्रॉपर तरीके से बंद हो जाएगा, एयर इसके अंदर नहीं बनती है। और तीसरा जो डिब्बा है बड़ा प्यारा लग रहा है और साथ ही साथ ये है कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है और यहाँ पे आपको मिलता है फाइव लीटर का। तो मतलब इसमें यह है कि जो स्मॉल साइज़ का जो कंटेनर है वो आपको बहुत अच्छी कैपेसिटी का मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर मैं कंपैरिजन भी करूँ अगर दोनों ही डिब्बों में, तो हालांकि करना का कोई वो नहीं है क्योंकि दोनों ही डिब्बे अलग तरीके के हैं, आपकी प्रेफरेंसेज अलग होंगी। तो यहाँ पे अगर मिल्टन की बात करते हैं तो ये तीन साइज़ के आपको डिब्बे मिल जाते हैं जिसमें दस लीटर है, सात लीटर है और पाँच लीटर है। ये तीनों ही डिब्बे एक साथ सेट में आते हैं। और अगर इसमें इससे बड़े साइजेस लेने हैं तो फिफ्टीन और फिफ्टीन लीटर और ट्वेंटी लीटर भी अवेलेबल है, जिसका मैंने लिंक दे दिया है, बट उसको कभी आगे किसी वीडियो में ज़रूर एक्सप्लेन करूंगा। इसी का बड़ा साइज़ होता है जिसमें लोग जनरली आटा या ये सब चीज़ें रखते हैं। तो अगर वो भी इससे बड़े कैपेसिटी का चाहिए तो वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पे आप लेके मतलब ले सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन से ही। तो यहाँ पे ये दो तरीके के कंटेनर्स थे, दोनों ही फूड ग्रेड क्वालिटी के हैं और साथ ही साथ बहुत ही अच्छे घर की यूटिलिटी में काम आने वाले हैं। पर इसमें एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, गर्म चीज़ें नहीं रखी जाएंगी। इसमें यह है कि ओपन चीज़ें आप रख सकते हैं, जैसे कि दाल रख सकते हैं, दालमुट रख सकते हैं, मगर कोई भी गर्म चीज़, हॉट सर्विंग कोई भी चीज़ इसमें आप नहीं रख सकते हैं जो कि खाने के लायक होती है, क्योंकि प्लास्टिक का मटेरियल है तो ये है कि हॉट चीज़ों के लिए नहीं होता है। अगर हॉट के लिए होता तो यहाँ पे वो मेंशन करके देते, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। और दोनों की बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो प्राइसिंग में आपको बता दूं इतने बेहतरीन डिस्काउंट्स में ये इस समय चल रहे हैं कि उसके लिए आपको नीचे देखना पड़ेगा। लगभग आपको मैं एक अंदाज़ा बता देता हूँ तो थ्री फिफ्टी से लेके फोर फिफ्टी के बीच के आसपास के इसमें प्राइसिंग मिल जाएंगे। अब ये तो दो तरीके के डिब्बे हैं, बट नीचे मैंने और भी ऑप्शन दे रखे हैं जो कि एक बार अगर आप जाके ज़रूर लिंक पे चेकआउट कर लीजिएगा तो आपको अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से डिब्बे मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिए और साथ ही साथ हमें सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ऐसी वीडियोस हम लाते रहेंगे आप लोगों को हेल्प करने के लिए और होम को इम्प्रूव करने के लिए। Thank you so much, keep supporting us.